नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए बहुत सरल सवाल लाए। सब नंबर एक हमारा नियम याद कर लीजिएगा कि सवाल हमेशा देखने पर कठिन लगता है, लेकिन उसे लिखिए तो सरल लगेगा। तो क्या कह रहा है कि यदि three x minus two y बराबर पाँच तथा three y minus two x बराबर तीन हो तो एक्स प्लस वाई का मान ज्ञात कीजिए। यानी आठ है, नौ है, दस है, ग्यारह क्या है? तो हमेशा सवाल को पहले लिख लो, यानी three x minus two y बराबर पाँच। दूसरा समीकरण लिख लो, देखिए एक्स नीचे एक्स लिखेंगे, माइनस का दो एक्स और ये थ्री वाई प्लस का है, प्लस का थ्री बाई और बराबर में तीन। ये समीकरण फर्स्ट है, ये समीकरण सेकंड है। अब देखिए ध्यान से, प्लस का मान कह रहा है एक्स प्लस वाई, तो इनको जोड़ने पर लिख लो, जोड़ने पर। तो देखिए तीन में से दो चलाया खाली एक्स बचेगा, फिर तीन में से दो चलाएगा प्लस का खाली बाई बचेगा, और पाँच और तीन आठ हो गया, यानी उत्तर आठ हो गया, यानी ऑप्शन ई हमारा हो गया। इतना सरल सवाल था, देखने में बहुत कठिन लगेगा। यह सवाल भी बहुत सरल कह रहा है, यदि टू कास थ्री थीटा बराबर रूट थ्री तब थीटा का मान होगा दस, पंद्रह, तीस या पैंतालीस। तो इसको लिखेंगे टू कॉस थ्री थीटा बराबर रूट थ्री, ये दो इसके बटे में चला जाएगा, यानी कॉस थ्री थीटा बराबर रूट थ्री अपान में टू। ये कास किसका मान होता है, ये कास तीस का मान होता है, तो कास और कास गायब हो जाएगा, तो थ्री थीटा बराबर बचेगा तीस, और तीन से तीस काटेंगे दस आ जाएगा, यानी थीटा बराबर कितना आ गया दस अंश, यानी कि ऑप्शन हमारा ए सही हो गया। चलिए एक सवाल और देख लेते हैं। देखिए ये सवाल बहुत सरल कह रहा है, यदि वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल वृत्त के क्षेत्रफल का पाँच बटे अठारहवां भाग है, तब त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण क्या होगा। तो बिल्कुल समझ गए, त्रिज्य देखो वृत्त का त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे में होता है पाई आर स्क्वायर. और ये कह रहा है कि वृत्त के क्षेत्रफल का पाँच बटे अठारहवां भाग है, यानी पाँच बटे अठारह, और किसका क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल। और वृत्त का क्षेत्रफल क्या, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। सीधे सीधे मान रख दो पाई आर स्क्वायर, यानी इधर वृत्त का क्षेत्रफल है, इधर त्रिज्या का क्षेत्रफल है, और ये पाँच बटे अठारह है। अब देखिए ये पाई आर स्क्वायर और पाई आर स्क्वायर तो ऐसे ही चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए अठारह है और ये तीन सौ साठ है, अठारह दूनी छत्तीस जीरो हो गया, क्योंकि तीन सौ साठ ऊपर जाएगा तब अठारह कटा ऐसे काट लो, और बीस पंचे कितना हो गया सौ हो गया, यानी थीटा बराबर कितना हो गया सौ अंश हो गया। तो हमारा ये सौ वाला ऑप्शन भी सही हो जाएगा। इधर क्या है, इधर त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल सूत्र है, इधर वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र है, और चूंकि इतने बटे इतना था तो इतने बटे इतना वाहक कर दिया हमने, इतना वाहक था इसको हल कर लिया, ठीक है। चलिए एक सवाल और देख लेते हैं।
ये सवाल बहुत सरल है, कह रहा है यदि a plus x plus a बहुपद two x square plus two a x plus five plus ten का गुणनखंड तो ए का मान ज्ञात किया। हमें ध्यान रखिए, कभी कहे कि इसका गुणनखंड ये है तो उसके बराबर में जीरो रख के हल करो, यानी x plus ए बराबर जीरो तो इसका मतलब हो जाएगा x बराबर माइनस ए। अब ये मान रख दो समीकरण में, यानी कि दो गुणा में माइनस ए का स्क्वायर प्लस दो ए गुणा में एक्स जगह पर माइनस का ए प्लस पाँच एक्स की जगह पर माइनस का ए और प्लस में दस बराबर में जीरो। तो ए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ए का स्क्वायर हो जाएगा, तो दो ए का स्क्वायर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, दो ए का स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, पाँच ए हो जाएगा और प्लस में दस है बराबर में जीरो है, ये प्लस का है ये माइनस का है, सेम संख्या है, ये कट गई, तो माइनस का फाइव ए है और ये दस इधर जाएगा तो माइनस का दस हो जाएगा, माइनस माइनस काटा, पाँच दूनी दस काटा, यानी ए बराबर हमारा दो हो गया। चूँकि बहुविकल्प में तो ऐसे ही लगाएंगे, तो ए बराबर ये हमारा यानी कि इसका ऑप्शन सी हो गया दो। तो कैसे लगे सवाल, अच्छे लगे तो लाइक से कमेंट करके फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।